नमस्कार दोस्तों आव सीखे चैनल में आपका स्वागत है आज हम कार्डिगन के लिए डिजाइनर बाडर सीखेंगे तो फ्रेंट्स एक ट्रैंगल सत्रा फंदे का है और साइड में एक फंदा यानि आप अठारा अठारा देखे इसमें तीन ट्रैंगल बने हैं तो आप ऐस अठारा अठारा फंदे गिनेंगे तो जितने ट्रैंगल बनाने हैं उतने अठारा फंदे ऐसे गिनेंगे और लास्ट में तीन फंदा एक्स्ट्रा आना चाहिए इसमें तीन ट्रैंगल बने हैं तो तीन ट्रैंगल बने हैं तो फिफ्टी फोर फंदे और तीन फंदे एक्स्टा यानि फिफ्टी सेवन फंदे इसमें पड़े हुए है तो ऐसे ही हम अपने फंदे सेट करेंगे मैंने सलाई में डिजाइनर फंदे डाले हुए हैं इसका लिंक मैं आपको इसक्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और इसमें मैं दो ट्रियंगल बनाऊगी तो दो ट्रियंगल बनाने के लिए एटीन इंटू टू चाथिस तीन फंदे एक्स्टा यानि थर्टी नाइन फंदे इसमें पड़े हुए हैं और पहली लाइन में सभी फंदे उल्टे बना लेंगे पैक साइट और सेकेंड लाइन सभी फंदे उल्टे ही बना लेंगे थार्ड रो और फ्रंट साइट पहला फंदा स्लिप करेंगे अगला फंदा उल्टा बुनेंगे फिर उन दूसरी और करेंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे उन अपनी और करेंगे अगला फंदा उल्टा उन दूसरी और करेंगे अगला फंदा स्लिप करेंगे उन अपनी और करेंगे अगला फंदा उल्टा इसी तरह करते हुए पूरी लाइन कंप्लीट कर लेंगे फॉर्थ रो और रॉंग साइट सभी फंदे उल्टे बना लिया जाएंगे फिफ्थ रो और फ्रंट साइट पहला फंदा स्लिप कर लेंगे सभी फंदे उल्टे और लास्ट फंदा सीधा सिफ्थ रो और रॉंग साइट सभी फंदे उल्टे बना लिया जाएंगे सेवेंथ रो और फ्रंट साइट अब हमारा बार्डर बनना शुरू होगा तो पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अगला फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे और साथ फंदा सीधा बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ और फिर दूसरे फंदे में सलाई डालेंगे फिर पहले फंदे में और अंत में तीसरे फंदे में सलाई जालेंगे और तीनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर साथ फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच छे साथ पहला फंदा एज स्टीच है और इन ही 17 फंदों को हमें पूरी लाइन में दोराना है उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाले देते हुए सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और 7 फंदे सीधे बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ फिर तीन फंदे को एक साथ लेके एक फंदा बनाएंगे पहले दूसरे वाले फंदे में सलाई जालेंगे फिर पहले वाले फंदे में और अंत में तीसरे वाले फंदे में यानि दूसरा वाला फंदा उपर रहेगा और तीन फंदों को एक सा फंदा बना लेंगे फिर साथ फंदे सीधे फिर उन अपनी और करेंगे और दूनों फंदों को सीधा बना लेंगे और रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे नाइन्थ रो और फ्रन्ट साइड पहला फंदा सिलिप कर लेंगे फिर दो फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे और छे फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे और फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है पहले दूसरे वाले फंदे में स्लाई डालेंगे फिर पहले वाले फंदे में और अंत में तीसरे फंदे में और तीनों फंदों को एक साथ लेके एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर छे फंदे सीधे एक दो तीन चार पांच छे फिर उन अपनी ओर करेंगे और तीन फंदा सीधा बनाएंगे यानि जाली देते हुए तीन फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे छे फंदा सीधा और फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है और बीच वाले फंदे को हमें उपर रखना है फिर छे फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हैं वे तीनों फंदे सीधे बना लेंगे और रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे 11 रो और फ्रंट साइड पहला फंदा स्लिप करेंगे अगला फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदे को एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे अपनी वर है इसलिए जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी वर करेंगे और पांच फंदे सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है और बीच वाला फंदा जो है वह उपर रहेगा फिर पांच फंदे सीधे अब यहाँ पर ध्यान दीजेगा उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए सीधा बनाएंगे यहाँ पर दो का एक कर लिया फिर उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा उन अपनी और करेंगे और इन दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए सीधा फंदा बना लेंगे यहाँ पर दो का एक किया फिर उन अपनी और करेंगे और अगला पांच फंदे सीधे जाले देते हुए सीधे फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है बीच वाला फंदा उपर रहेगा फिर पांच फंदे सीधे फिर उन अपनी और करेंगे और दू फंदों को हमें एक करना है और जाली भी देना है तो जाली देते हुए दू फंदों को एक साथ लेके एक सीधा फंदा उन अपनी और करेंगे अग्ला फंदा जाली देते हुए सीधा और लास्ट फंदा सीधा रॉंग साइट से सबी फंदे उल्टे 13th row और फ्रंट साइट पहला फंदा सिलिप करेंगे फिछ चार फंदा सीधा एक दो तीन चार फिर उन अपनी और करेंगे और जाली देते हुए चार फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, और फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है और बीच वाला फंदा, यानि दूसरा फंदा उपर रहेगा तीनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर चार फंदे सीधे और फिर उन अपनी ओर करेंगे और साथ फंदा सीधा यानि जारी देते हुए सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे चार फंदा सीधा फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है फिर चार फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए पांच फंदा सीधा और रांग साइट से सबी फंदे उल्टे फिफ्तिन थ्रो और फ्रंट साइट पहला फंदा स्लिप कर लेंगे अगला फंदा सीधा फ्रेंस यहां ध्यान देजेगा उन अपनी ओर करेंगे यानि जतना फंदा घट रहा है उतना फंदा यहां बड़ भी टा और फिर उन अपनी ओर करेंगे, तीन फंदा सीधा, फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है, बीच वाला फंदा उपर रहेगा, और पीछे से एक सीधा फंदा बना लेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे, दू फंदे को हम एक साथ लेंगे, और जाली देते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे, फिर उन अपनी ओर करेंगे, दू फंदे को एक साथ लेंगे, जाली देते हुए सीधा, फिर उन अपनी ओर करेंगे, अगला फंदा सीधा, यहां पे हम द दू फंदे को नही ले रह को सिर्फ एकंदे में we能acker है यह हमारा zwrica फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लिया जाली देते हुए सीधा उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे जाली देते हुए सीधा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे और तीन फंदा जाली देते हुए सीधा एक दो तीन फिर इन तीन फंदो को हमें एक करना है, बीच वाला फंदा उपर रहेगा और बैक साइड से एक सीधा फंदा बना लेंगे, फिर तीन फंदा सीधा, फिर देखिए उन अपनी और करेंगे और दो फंदे को एक साथ लेंगे, और जाली देते हुए एक सीधा फंदा बना लेंगे, फिर उन अपनी और करेंगे अगला उंत जालीक देते हुए सिधा और परवंग सबीक के साथ और से ऐलेशने करेंगे फिर दो फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे और ग्यारा फंदे जाली से जाली तक सभी फंदे सीधे बना लेंगे ग्यारा फंदे सीधे बना लिए गया है अब उन अपनी ओर करेंगे दो फंदा सीधा फिर इन तीन फंदों को हमें एक करना है बीच वाला फंदा उपर रहेगा तीनों को एक साथ लेके बैक साइड से एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर दो फंदा सीधा और उन अपनी ओर करेंगे और इन सारे फंदों को जाली देते हुए सीधा बना लेंगे और रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे 19th row और फंदा पहला फंदा सिल्प करनेगे फिर उन अग़ा फंदा सीधा फिर उन अपनी ओर करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक कर लेंगे सीधा बनते हुए फिर उन अपनी और करेंगे अगला फंदा जाली देते हुए सीधा इन तीन फंदो को एक करना है बीच वाला फंदा उपर रहेगा और तीनों को लेके बैक साइट से एक सीधा फंद हम दू-दू फंदो को एक साथ लेते जाएंगे और जाली देते जाएंगे और बीच वाले फंदे को सिंगल यहां पे हमको सिंगल ही लेना है जैसे यहां उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे जाली देते हुए सीधा उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए सीधा अब यहां देखिए यह सेंटर वाला फंदा है तो इसको हम अकेले ही लेंगे उन अपनी और करेंग दो खूल जाली देते ऋएक कर लिया उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हएँ द। एक फंदा जाली देते हो सीधा बनाएंगे इन तीन फंदा को हमको एक करना है बीच वाले फंदे को उपर रखना है अगला फंदा सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और यहां पर दो दो फंदो को एक साथ लेते जाएंगे और प्रतेक फंदे के आगे जाली देते जाएंगे अब यहाँ पर यह वाला फंदा सेंटर फंदा है इसले इसे अकेले ही जाली देते हुए सीधा बनाएंगे और ये फंदा एज स्टीच है तो इसे सीधा और पीछे से सबी फंदे उल्टे 21 लाइन और सामने से पहला फंदा स्लिप करेंगे और फिर 8 फंदा सीधा 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और फिर उन अपनी और करेंगे और इन 3 फंदों को हमें एक करना है और बीच वाला फंदा उपर रहेगा जाली देते हुए 3 फंदों को एक साथ लेंगे और बैक साइट से एक सीधा फंदा बना लेंगे फिर उन अपनी और करेंगे और फंदा सीधा बुनने के बाद उन अपनी और करेंगे इन 3 फंदों को एक करना है और बीच वाला फंदा उपर रहेगा तीनों को एक साहथ लेते हुए back side से एक सीधा फंदा बनालएंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए सभी फंदे सीधे बनालेंगे और wrong side से सभी फंदे उल्टे तो देखीए friends borderlar है तियार है सामने से ये ऐसा दिखाए दे रहा है और wrong side से ऐसा आपको जितने triangle बनाने हम उतने 18 फंदे ऐसे गिनेंगे और last में 3 फंदा extra आना चाहिए तो friends, border आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने cardigan में बनाईए इसे like कीजे, channel को subscribe कीजे design को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में share कीजे, bell icon प्रेस कीजे ताकि आने वाले वीडियो का notification आपको मिल सके वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद